नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. आज एक ऐसे विषय पर बात करेंगे जिसके लिए बहुत सारे मेल हमें आते हैं, बहुत सारे सवाल लोग पूछते हैं कि भाई मेरे पति को नशे की आदत है, मेरे बेटे को नशे की आदत है और नशे की आदत में उसकी जिंदगी बर्बाद हो रही है। तो आखिर नशे की आदत का ग्रहों से क्या संबंध है और क्या वाकई में ज्योतिष में ऐसे उपाय बताए गए हैं या ऐसी चीजें हैं जिससे आपके नशा करने की आदत को हम कंट्रोल कर सकते हैं, हम बदल सकते हैं? आज इस विषय पर बात करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे नशे की आदत के बारे में और ग्रहों के बारे में। बात करेंगे कौन से ग्रह नशे से बचाते हैं और नशे से बचना चाहते हैं, नशे के चंगुल से निकलना चाहते हैं तो उसके लिए क्या उपाय करेंगे, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहला प्रश्न यह है कि किन ग्रहों से नशे की प्रवृत्ति पैदा होती है, आखिर वो कौन से ग्रह हैं जिनकी वजह से आप नशा करने लगते हैं या नशे में फंस जाते हैं। देखिए, नशा जो है ना, ये कमजोर मानसिक स्थिति का परिणाम है। अगर मन की स्थिति, आपकी मेंटल स्थिति अगर कमजोर होगी तो आप नशे में जाएंगे, इसके पीछे मन की बड़ी भूमिका होती है। अब चूंकि मामला मन का है इसलिए मामला चंद्रमा का जरूर होगा, इसीलिए नशे के पीछे चंद्रमा जरूर होता है। शनि की वजह से नशे की प्रवृत्ति लंबे समय तक बनी रहती है। कमजोर हुआ चंद्रमा, आप नशे की तरफ डाइवर्ट हो गए और अगर उसमें शनि का प्रभाव आ गया, शनि का साथ मिल गया, तो लंबे समय तक नशे के चक्कर में डूबे हुए हैं, नशा करते जा रहे हैं। राहु नशे की आदत को भयंकर बना देता है कि छोटा मोटा नशा करते करते आदमी ड्रग्स तक पहुंच जाता है, बड़े नशे करने लगता है राहु की वजह से, क्योंकि राहु नशे की आदत को भयंकर बना देता है। जलीय और पृथ्वी तत्व की राशियों में नशे की लत जल्दी लग जाती है। जो जल की राशियां हैं कर्क, वृश्चिक, मीन, और पृथ्वी तत्व की राशियां हैं वृष, कन्या और मकर, इनमें नशे की लत थोड़ी जल्दी लग जाती है। यहां नशा होने की संभावना जल्दी होती है। वृश्चिक राशि में या वृषभ राशि में अगर kundli में पाप ग्रह बैठ जाएं तो ऐसी दशा में भी व्यक्ति बहुत नशा करता है। वृश्चिक राशि पॉइजन की राशि है और अगर इसमें बहुत सारे ग्रह बैठ जाते हैं, ज्यादातर पाप ग्रह बैठ जाते हैं, तो आदमी नशे में इन्वॉल्व हो जाता है।
अब ये जानते हैं कि कौन से ग्रह हैं जो नशे की आदत से छुटकारा दिलवाते हैं। नशे में फंस तो गए, लेकिन अपने will power से, अपनी इच्छा शक्ति से, प्रभु की कृपा से कब ऐसा होता है कि व्यक्ति नशे से बाहर आ जाता है? अगर kundli में बुध मजबूत है या kundli में बृहस्पति मजबूत है तो व्यक्ति की ये आदत ठीक हो जाती है। बुध प्रबल होगा तो आदमी बुद्धि से कंट्रोल कर लेगा, बृहस्पति प्रबल होगा तो संस्कारों से कंट्रोल कर लेगा, लेकिन इन दोनों में से कोई भी एक प्रबल हो जाए तो व्यक्ति नशे को ठीक कर लेता है। वायु और अग्नि राशि के जो लोग हैं, मिथुन, तुला और कुंभ राशि के लोग, अग्नि राशि यानी मेष, सिंह और धनु राशि के लोग आसानी से नशे से बाहर आ जाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि बुरी दशा चली तो आदमी नशे के चक्कर में पड़ गया, लेकिन दशा बदली, साढ़े साती खत्म हुई, दशा सही आई तो नशा छूट गया। यानी सही दशा आने पर भी नशे की आदत व्यक्ति की छूट जाती है। शुक्र वाले जो लोग होते हैं वो शौक में नशा करते हैं जो कुछ समय के बाद छोड़ देते हैं। शुक्र वाले लोग स्टाइल के लिए नशा करते हैं, करते तो हैं लेकिन ज्यादातर स्टाइल के लिए करते हैं और कुछ समय के बाद छोड़ देते हैं, ऐसा देखा गया है।